पाठ तेरह, Swami Ki Dadi. बैठक और भोजन कक्ष के बीच कम हवादार अंधेरी गलियारे की बंद सी कोठरी में स्वामीनाथन की दादी अपने सारे सामान के साथ रहती थी। उनका सामान था पाँच दरियों, तीन चादरों, पाँच तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर। पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा और लकड़ी का एक छोटा सा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। रात के भोजन के बाद स्वामीनाथन दादी के पास उनकी गोद में सर रखे लौंग, इलायची की गंध भरे वातावरण में अपने को बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। बड़ी प्रसन्नता से भरकर वह बोला, ओ दादी, तुम नहीं जानती राजम कितनी ऊँची चीज़ है। उसने दादी को राजम और मणि के पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी कह सुनाई। तुम्हें पता है उसके पास सचमुच की पुलिस की वर्दी है। स्वामीनाथन बोला। सच? उसे पुलिस की वर्दी क्यों चाहिए? दादी ने पूछा। उसके पिता पुलिस अधीक्षक हैं, वह यहाँ की पुलिस के सबसे बड़े अफसर हैं। दादी काफ़ी प्रभावित हुई। उनका सच में काफ़ी बड़ा दफ्तर होगा, उन्होंने कहा। फिर उन्होंने उन दिनों की कहानी सुनानी शुरू की जब स्वामीनाथन के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेट थे, जिनके दफ्तर में पुलिस वाले कांपते हुए खड़े रहते थे। उनसे डर कर खूंखार से खूंखार डाकू तक भाग खड़े होते थे। स्वामीनाथन अधीर होकर उनकी कहानी खत्म होने का इंतज़ार करने लगा, लेकिन दादी बोलती ही गई, इधर उधर भटकती हुई और अलग अलग समय पर घटी घटनाओं को गड्ढमड्ड करती हुई। आगे देखिए। बस काफ़ी है दादी, उसने रूखे स्वर में कहा। मैं तुम्हें राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। जानती हो उसे गणित में कितने नंबर मिलते हैं? सारे नंबर मिलते होंगे ना? दादी ने पूछा। अरे नहीं, उसे सौ में से नब्बे मिलते हैं। चलो अच्छा है, लेकिन तुम्हें भी मेहनत करके उसकी तरह नंबर लेने चाहिए। तुम्हें पता है तुम्हारे दादा कभी-कभी ऐसे उत्तर लिखते थे कि परीक्षकों को भी चकित कर देते थे। किसी सवाल का जवाब देने में वे दूसरों के मुकाबले दसवां हिस्सा वक्त लेते थे और फिर उनके जवाब इतने शानदार होते थे कि कभी-कभी उनके अध्यापक उन्हें 200 नंबर तक दे देते थे। जब उन्होंने एमए किया तो उन्हें एक बड़ा मेडल मिला था। मैं कई सालों तक उसे गले में पहनी रहती। पता नहीं मैंने कब उसे उतारा। हाँ, जब तुम्हारी बुआ पैदा हुई। नहीं, तुम्हारी बुआ नहीं, तुम्हारे पिता। याद आया, तब बच्चा दस दिन का था। अरे नहीं, मैंने पहले ठीक कहा था, तुम्हारी बुआ ही पैदा हुई थी। पता है वह मेडल अब कहाँ है? मैंने वह तुम्हारी बुआ को दिया और उस बेवकूफ़ ने उसे गलवाकर चार चूड़ियाँ बनवा ली। और वह वह भी इतनी मामूली सी चूड़ियाँ कि मैं हमेशा कहती रही हूँ कि हमारे परिवार में उस जैसा महामूर्ख कोई नहीं। और अब बस भी करो दादी, तुम बेकार की पुरानी कहानियाँ सुनाती रहती हो। क्या तुम राजम के बारे में सुनना नहीं चाहती? हाँ हाँ बोलो। दादी राज, जब राजम छोटा सा था तो उसने शेर मारा था। सच, बड़ा बहादुर लड़का है। तुम यह बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हो, तुम्हें यकीन नहीं हुआ होगा। स्वामीनाथन ने बड़े उत्साह से कहानी शुरू की। राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे। राजम उनके साथ था। अचानक दो शेर उन पर झपटे और एक ने पीछे से हमला करके पिता को गिरा दिया। दूसरे ने राजम का पीछा किया। राजम एक झाड़ी के पीछे छुप गया और वहीं से गोली चलाकर शेर को मार डाला। दादी, क्या तुम सो गई? उसने कहानी खत्म होने पर पूछा। नहीं बेटा, सुन रही हूँ। अच्छा बताओ, कितने शेर आए थे? दो शेर राजम पर झपटे थे, दादी ने जवाब दिया। स्वामीनाथन दादी के गलत जवाब से चिढ़ गया। मैं तुम्हें इतनी ज़रूरी बातें बता रहा हूँ और तुम नींद में न जाने क्या क्या उलझुल कल्पना किए जा रही हो। अब मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊँगा। मैं जानता हूँ तुम ऐसा क्यों कर रही हो। तुम राजम को पसंद नहीं करती। नहीं नहीं, वह तो बहुत प्यारा लड़का है, दादी ने बड़े विश्वास से कहा। उन्होंने राजम को देखा तक नहीं था। स्वामीनाथन खुश हो गया। दूसरे ही क्षण उसके मन में एक नया संदेह पैदा हुआ। दादी, शायद तुम्हें शेर की कहानी पर विश्वास नहीं हो रहा है। मैं एक एक शब्द पर विश्वास करती हूँ, दादी ने स्वर में मिठास भरकर कहा। स्वामीनाथन को इससे खुशी हुई, लेकिन उसने चेतावनी के तौर पर जोड़ा, जो भी उसे झूठ कहेगा वह उसे गोली मार देगा। दादी ने इसका समर्थन किया और हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने की बात कही, जिसने वचन का पालन करने के लिए सिंहासन, पत्नी और बच्चे को खो दिया और अंत में उसे सब कुछ वापस मिल गया। उसने कहानी आधी ही सुनाई थी कि स्वामीनाथन खर्राटे लेने लगा। दादी भी रुक रुक कर बोलने लगी, फिर वह भी सो गई।
जी।
जी, तो ये थी कहानी Swami Ki Dadi. कहानी एक छोटी सी बात कहती है जिसमें स्वामी अपनी दादी के साथ लेटा है रात को, उनके इलायची और लौंग के गंध भरे माहौल में उसे बहुत अच्छा सा महसूस हो रहा है। अच्छा सा क्यों महसूस हो रहा होगा? हम देखते हैं जब भी हम अपने बड़ों के पास जाते हैं, अपनी दादी वगैरह के पास होते हैं, तो हमें लगता है कि हम सुरक्षित हैं, हम हमें डर नहीं लगता।
हम्म।
तो यहाँ उसी सुरक्षा की बात हो रही है और यहाँ पे स्वामी दादी की पुरानी कहानियों से बार बार चिढ़ रहा है और वो बार बार उनको अपने प्यारे दोस्त राजम के बारे में बताना चाहता है। जब हम छोटे होते हैं तो हम छोटी छोटी चीज़ों से बहुत चकित होते हैं।
हम्म।
हमें पुलिस की वर्दी अच्छी लगती है, हमें शेर को मार डालना अच्छा लगता है। अब ये तो सोचने वाली बात है कि राजम ने बचपन में सचमुच शेर मारा होगा या नहीं, ये तो आप खुद सोचिएगा। अच्छा, इस कहानी में कुछ नए शब्द आए हैं जो मैं आपको बताना चाहती हूँ।
जी।
जैसे कि भोजन कक्ष, वह कमरा जहाँ खाना खाया जाता है। एक ऐसे कमरे की बात है जहाँ पे हम अक्सर आजकल वो डाइनिंग टेबल भी कहा जाता है उसको, हम अपने किचन के बाहर डाइनिंग रूम में रख लेते हैं उसे। पहले अक्सर ऐसा होता था कि एक कमरा वहीं पे किचन होता था और वहीं खाना भी खाया जाता था। एक इंपॉर्टेंट शब्द, महत्वपूर्ण शब्द आया है पटसन। पटसन एक पौधा होता है जिसे पानी में गलाकर रेशा बनाया जाता है, जिससे रस्सी, बोरी, दरियाँ और चटाइयाँ साथ में बॉक्स भी बनते हैं, जो बक्से होते हैं। तो देखिए इसमें चित्र भी दिख रहा है कि कैसे जो हरा पेड़ होता है उसको पानी में गला दिया जाता है, उसके बाद वो ऐसे रस्सियों का जैसा बन जाता है, उसे बाद में रस्सियों की तरह गूंद के बाद में कई सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, जिसे हम अक्सर पटसन का कहते हैं और हर हर जगह देखते हैं आजकल। प्रसन्नता यानी कि खुशी, सुरक्षित, बिना भय के अच्छा महसूस करना। रौबदार, रौबदार का अर्थ होता है बहुत प्रभावशाली या शक्तिशाली। सब मजिस्ट्रेट, सब मजिस्ट्रेट कौन होता है? जैसे कि जो ज़िला अधिकारी होता है वो हमारे एक तरह से कह सकते हैं पूरे ज़िले ज़िले का मालिक होता है, एक तरह से वो सारा काम उसके हाथ में होता है। लेकिन उस ज़िले अधिकारी के जस्ट नीचे जो काम करता है उसे हम उप ज़िला अधिकारी या सब मजिस्ट्रेट कहते हैं, जो पूरे ज़िले का लगभग दूसरा सबसे बड़ा अफसर होता है, जो कि स्वामी के दादा थे।